इस क्वेश्चन में हमें 12.25 का Square Root फाइंड करना है। अब हम इसको लॉन्ग डिवीजन मेथड से फाइंड कर लेंगे। तो लॉन्ग डिवीजन में हम नंबर को पहले ऐसे लिखते हैं और फिर इसको पेयर्स में डिवाइड करते हैं। तो number before the decimal point को हम राइट से डिवाइड करते हैं पेयर में, तो ये एक पेयर हो गया। और नंबर आफ्टर डेसिमल पॉइंट में हम डेसिमल पॉइंट के राइट से पेयर बनाते हैं, तो ये एक पेयर हो गया। अब हम एक ऐसा नंबर फाइंड करेंगे जिसका स्क्वायर या तो 12 के इक्वल हो या 12 से लेस देन हो। तो अब 2 का स्क्वायर 4 होता है, 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर 16। ये तो 12 से बड़ा है तो इसको हम नहीं ले सकते, तो हम लेंगे 3 स्क्वायर 9। यहाँ 3 लिखेंगे, यहाँ 3 और यहाँ आ जाएगा 9। अब 12 से 9 माइनस करेंगे तो हमें 3 मिल जाएगा। अब यहाँ डेसिमल पॉइंट है तो यहाँ पे भी डेसिमल पॉइंट आएगा और फिर ये पेयर नीचे आ जाएगा, तो यहाँ हो गया 325। अब यहाँ आएगा ट्वाइस ऑफ ये नंबर विच इज 6 और उसके आगे हम एक डैश लगा देंगे। अब इस डैश में एक ऐसा नंबर आएगा कि इस पूरे नंबर को अगर हम उतने टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो या तो हमें 325 मिले या तो इससे कम कोई नंबर मिल जाए। अब डैश में अगर हम 3 लिखे तो 63 थ्री होगा, 3 थ्री से 9, 6 थ्री से 18, ये तो बहुत कम है 325 से। 64 4 से चेक करते हैं तो 4 4 से 16, 6 4 से 24 प्लस 1 25, अभी भी कम है। अब 65 5 से चेक कर लेते हैं, 5 5 से 25, 6 5 से 30 प्लस 2 32, तो यहाँ हमें 325 मिल गया और यहाँ पे भी 325 है तो इस डैश में हम 5 लिखेंगे तो ऊपर भी 5 आएगा और ये हो जाएगा 325। अब हमें 0 मिल गया तो हमारा डिवीजन कंप्लीट हो गया और Square Root हमारा आ गया 3.5। Therefore square root of 12.25 है 3.5। पहले इतना लिख लेते हैं। अब Square Root हमारा आ गया 3.5। तो अब हम इस डिवीजन का एक एक स्टेप फिर से देख लेते हैं। अब फर्स्ट स्टेप में हम नंबर को ऐसे लिखते हैं और फिर उसको पेयर्स में डिवाइड करते हैं। डेसिमल के पहले जो नंबर आते हैं उनको हम राइट से पेयर बनाते हैं, यहाँ से, तो ये एक पेयर बन गया। सिमिलरली डेसिमल के बाद जो नंबर आते हैं उनको हम डेसिमल पॉइंट के राइट, मतलब यहाँ से बनाते हैं पेयर, इस साइड से।
तो 25 एक पैर आ गया। अब हम एक ऐसा नंबर फाइंड करते हैं जिसका स्क्वायर या तो 12 के इक्वल हो या लेस देन हो। तो यहाँ हमें मिल गया थ्री का स्क्वायर तो यहाँ थ्री आएगा, ऊपर थ्री और यहाँ नाइन। इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें थ्री मिल गया रिमाइंडर। अब नेक्स्ट स्टेप में हम इस डेसिमल पॉइंट को यहाँ लगाएँगे, यहाँ डेसिमल है तो यहाँ पे भी डेसिमल आएगा। अब इसके नेक्स्ट स्टेप में हम इस पैर को नीचे लेके जाएँगे तो ये बन जाएगा 325। अब इसके बाद यहाँ पे आएगा इसका ट्वाइस, तो ये हो जाएगा सिक्स और इसके आगे एक डैश लगा देंगे। अब इस डैश में एक ऐसा नंबर आएगा कि इसको अगर हम उस नंबर के टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो या तो हमें 325 मिले या लेस देन 325 मिले। तो यहाँ हमें 65 5 से 325 मिल रहा है तो यहाँ 5 आएगा, ऊपर 5 और ये हो गया 325, तो यहाँ 0 मिल गया। अब हमें square root of 12.25 मिल गया 35।